भव्य राम मंदिर में रामलला की प्राण प्रतिष्ठा के बाद जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी लोगों से मुखातिब हुए तो भगवान राम के प्रति आस्था को राष्ट्र के प्रति समर्पण तक ले गए।
देव से देश और राम से राष्ट्र की चेतना का विस्तार।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी लगातार ये कहते आ रहे हैं कि दो तक वो देश को विकसित राष्ट्र बना देंगे, जब देश आजादी के 100 साल पूरा करेगा। लेकिन रामलला की प्राण प्रतिष्ठा ने PM Modi को इतना अभिभूत किया है कि वो अब 1000 साल के दिव्य भारत का सपना देख रहे हैं।
नित्य प्रभु राम की पूजा करनी होगी, तब हम भारत को वैभवशाली और विकसित बना पाएंगे।
मंदिर निर्माण के बाद PM Modi ने भविष्य का रोड मैप सामने रखा तो 500 साल के Ram Mandir के विवादों और सवालों को भी याद किया, बल्कि Ram Mandir निर्माण में देरी के लिए भगवान राम से क्षमा भी मांगी। इसी बात को उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने भी कहा। लेकिन इतिहास की वो गाड़ी मुगल काल से चलकर मुलायम काल तक पहुंच गई थी, जब कार सेवकों पर विवादित ढांचे को बचाने के लिए मुलायम सिंह यादव ने गोलियां चलाई थीं। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने बिना नाम लिए ही मुलायम सिंह यादव पर तंज कसा।
प्रभु राम की कृपा से अब कोई अयोध्या की परिक्रमा में बाधा नहीं बन पाएगा। अयोध्या की गलियों में अब गोलियों की गड़गड़ाहट नहीं होगी, कर्फ्यू नहीं लगेगा, अपितु यहां दीपोत्सव, रामोत्सव और यहां की गलियों में श्री राम नाम संकीर्तन से यहां की गलियां गूंजायमान होंगी, क्योंकि अवधपुरी का मैं रामलला का विराजना राम राज्य की स्थापना की उद्घोषणा भी है।
दरअसल Ram Mandir निर्माण बीजेपी के तीन सबसे अहम वादों में रहा है, वो पूरा हो गया। इसमें प्रधानमंत्री मोदी की भूमिका को आरएसएस प्रमुख मोहन भागवत ने भी रेखांकित किया।
आज हमने सुना कि इस प्राण प्रतिष्ठा महोत्सव में पधारने के पूर्व प्रधानमंत्री जी ने कठोर व्रत रखा। जितना कठोर व्रत रखने को कहा था उससे कई गुना अधिक कठोर व्रताचरण उन्होंने किया। मेरे पुराना उनसे परिचय है, मैं जानता हूं वो तपस्वी है ही।
इतना तो तय है कि अगले कुछ समय तक अयोध्या में रामलला की प्राण प्रतिष्ठा की दिव्यता पूरे देश में गूंजती रहेगी। जाहिर है कि चुनाव के दौरान भी ये मसला सुर्खियों में रहेगा। हालांकि PM Modi ने राम से आगे बात सिया राम तक पहुंचा दी है। Bureau report, NDTV India.